मेरे पास एक पीपो प्लस का फोन है कीपैड शेट चाइना मोबाइल इसमें कीपैड का लाइट तो जल रहा है लेकिन डिस्पेले का लाइट उपर का जो है ओ नहीं जल रहा है मैं display चेंज किय था इसको आप सबसे बहले display को change करना है display में भी खराब हो सकता है तो display मेंने change कर दिया है पर अभी तक light नहीं आ रहा है तो थोड़ाँ साइश इसका प्रींट भी देख लेता हूँ अधर प्रींट भी सही है देखने में तो सही लग रहा है इसको मैं कैसे स्वल्ब करूँगा आपको बिल्कुल शॉटकॉट में बताऊंगा और होर की प्याड मोबाइल इससे काम होएगा एक जंपर वायर लेना है आपको और यहां पर मैं सिरियल वाय एक दो तीन चार करके बीस पीन का डिस्पले है दो नम्मर पे जंपर लगाना है फरस्ट में मैंने दो नम्मर पे जंपर लगा दिया है अब इस जंपर को बोड पे कहां पर सेट करना है मैं आपको बता दूँगा कोई भी कीपैड सेट काम करेगा अगर नीची कीपैड का लाइट आ रहा है तो कीपैड का जो प्लॉस पॉइंट है इसमें आप एक बार चेक कर सकते हो कीपैड का जो प्लॉस पॉइंट है इसमें लगा के चेक कर सकते है मैं अभी चेक करके आपको देखा रहा हूं मैंने जंपर शेट कर दिया है अब बैठी लगा के मैं चेक करता हूँ ओके डिस्पेले का लाइट है पूरी तरीके से अच्छा अच्छा आ रहा है सब कुछ ठीक है मैं एक बार फिर देखा दूँगा आपको अब देखिए दो नंबर से मैंने जंपर लिया है और की प्याड का जो नीचे का प्लॉस पॉइंट है उसमें मैंने सेट कर दिया है जंपर किलियर होना साहिए दर उदर टॉच नहीं होना साहिए थैंक्स पर वाचिंग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना